राधे राधे मित्रों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अंग्रेजी अल्फ़ाबेट की जो M नाम वाले जातक हैं, जैसे किन्हीं का नाम मंजेश होगा, किन्हीं का नाम मंजय होगा, तो जो M नाम वाले जातक हैं इनका आने वाला वर्ष यानी कि 2023 इनके लिए कैसा रहेगा, आने वाले वर्ष में इनके जीवन में क्या परिवर्तन होगा, इनको क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा या जीवन में क्या बदलाव होगा। सवाल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो वीडियो आपको बड़े ही ध्यान से सुनना होगा। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले वर्ष का एक अनोखा टोटका है, तो आप वो भी सुने और आजमाएं तो आपका आने वाला वर्ष बेहतर हो जाएगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। मित्रों, सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं आपके कामकाज, आपके व्यापार के बारे में। कामकाज के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार रहेगा। साल के शुरुआत में आपको थोड़ी बहुत परेशानी का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि वर्ष के शुरुआत में आपके समय का सपोर्ट आपको ज़्यादा नहीं मिलेगा, क्योंकि भगवान शनि आपके कुंडली के छठे भाव में रहेंगे और भगवान शनि के छठे भाव में रहने से आपकी जो आमदनी होगी वो कहीं ना कहीं ठप हो जाएगी। आप जो भी काम करते होंगे उस काम के माध्यम से आपकी उन्नति, आपकी प्रगति भी बहुत ज़्यादा प्रभावित होगी। लेकिन वर्ष के मध्य में आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा और साल के मध्य में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, आप में से जो भी लोग आने वाले वर्ष में नए काम की शुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को शुरू करने के दृष्टिकोण से भी आपका समय आपका साथ अवश्य देगा। परंतु आने वाले वर्ष में आपको नए काम को शुरू करने से पहले जो भी काम शुरू करना हो उसके बारे में सारी बातों को पता करना चाहिए और सारी बातों को पता करने के बाद ही आप किसी भी प्रकार का कोई भी फैसला करें, अन्यथा आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। मित्रों, इसके बाद है आपका स्वास्थ्य। सेहत के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपका साथ ज़्यादा नहीं देगा, क्योंकि आपके कुंडली के पंचम भाव में सूर्य देवता और बुध की युति होगी और इस युति से आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। आपके कुंडली के छठे घर में शनि और शुक्र दोनों एक साथ विराजमान होंगे और इन दोनों के एक साथ में होने से आपको ज़्यादा फायदा नहीं होगा, आपका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब हो जाएगा। तो आने वाले वर्ष में आपको अपने रहन सहन और अपने खान पान के प्रति सावधानी अवश्य बरतनी चाहिए। मित्रों, इसके बाद है आपका दाम्पत्य जीवन। तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला वर्ष है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर रहेगा। हाँ, साल के शुरुआत में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। साल के शुरुआत में आपके जीवन साथी के साथ में आपका संबंध थोड़ा बहुत प्रभावित होगा, क्योंकि आपके कुंडली के छठे घर में शनि का प्रभाव बहुत ज़्यादा रहेगा।
और शनि के प्रभाव के कारण आपका दाम्पत्य जीवन साल के शुरुआत में थोड़ा बहुत प्रभावित होगा। आपके जीवन साथी आपके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर बहुत ज़्यादा झगड़ा करेंगे और आप दोनों के संबंध में शंका यानी कि शक उत्पन्न होना शुरू हो जाएगा, जो कि आपके संबंध को बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना देगा। मित्रों, आने वाले वर्ष में अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय मिला जुला कर ठीक रहेगा। आने वाले समय से पहले अगर आपके घर परिवार में कहीं कोई परेशानी थी, कोई समस्या थी, तो आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। मार्च के महीने के बाद आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा बेहतर होगा और मार्च के महीने के बाद आपके घर परिवार में कोई मांगलिक कार्य होगा, कोई धार्मिक कार्य होगा और उस काम को करने में घर के सभी लोग एकजुट होकर काम करेंगे। तो यही था आपके आने वाले वर्ष का राशिफल। अब जानते हैं आपके उपाय के बारे में। मित्रों, उपाय बहुत ज़्यादा सामान्य है। आपको आने वाले वर्ष में प्रत्येक दिन सूर्याष्टक का पाठ करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं और सही तरीके से अगर आप सूर्याष्टक का पाठ करते हैं तो आपका जो आने वाला वर्ष है वो बहुत ज़्यादा बेहतर होगा और कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। मित्रों, अगर आपके मन में कोई सवाल हो, कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है सारी बातें क्लियर हो चुकी होगी और अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, साथ में Yt Purushottam को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय सूर्य देवता आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात फिर एक नए वीडियो में होगी। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।